हे गाइस, आप सभी को मेरा नमस्ते। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ सिकी हुई बादाम या फिर रोस्टेड almonds. रोस्टेड बादाम खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं, तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाएं। इसके लिए हमें केवल तीन ही चीज़ों की ज़रूरत होती है, बादाम जिन्हें कि रोस्ट करना है, नमक और पानी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने करीब 250 ग्राम बादाम ली है। इसे एक बार पानी से धोकर पाँच मिनट के लिए भिगो कर रख देते हैं। इस तरह से बादाम को मैंने भिगो कर रख दिया है। तब तक हम हमारी दूसरी तैयारी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे और एक मोटे पैंदे की कढ़ाई रखकर उसमें नमक डालेंगे। नमक को बीच-बीच में हिलाते रहिए जब तक कि ये अच्छी तरह से गर्म न हो जाए। इस तरह से हाथ रख के हम चेक करेंगे कि नमक गर्म हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए अब ये नमक अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें भिगोई हुई बादाम को डाल देंगे। जैसे ही आप बादाम इस नमक में डालेंगे, शुरुआत में आप देखेंगे कि बादाम पर नमक की एक मोटी सी लेयर कोट हो जाएगी, लेकिन उससे आपको बिल्कुल भी चिंता करने की बात नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे बादाम सिकती जाएगी ये नमक अपने आप छोड़ती जाएगी। इस पूरी प्रोसेस को करने में करीब सात से आठ मिनट लगते हैं। इसको हमें हिलाते रहना है और गैस को हम मीडियम या लो मीडियम पर ही रखें। थोड़ी देर बाद बादाम अपने आप ही बीच में से क्रैक होने लगेगी। कुछ कुछ बादामों में आपको इस तरह से क्रैक दिखने लगे होंगे। इसका मतलब है कि ये बादाम हमारी अब सिक चुकी हैं। और जैसे ही बादाम में से क्रैकलिंग साउंड आने लगे तो समझ जाइएगा आपकी बादाम अब अच्छी तरह से रोस्ट हो गई है। बस इसके कुछ ही सेकंड बाद आपको गैस बंद करनी है और तुरंत एक स्ट्रेनर या छन्नी की सहायता से सारी बादाम को नमक से अलग कर लेना है। थोड़ी देर ठंडा होने के बाद आप इसे खा सकते हैं। ये खाने के लिए एकदम रेडी है। साथ ही आप इसे एक एयर टाइट डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। जाते जाते मैं आपको एक टिप देना चाहूँगी। इस नमक को ठंडा हो जाने पर आप एक एयर टाइट डब्बे में भर सकते हैं और नेक्स्ट टाइम जब भी आपका काजू या बादाम खाने का मन हो, वो भी सिकी हुई, तो आप इसी नमक को दोबारा यूज़ कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी ये मेथड कैसी लगी।